गुड इबनिंग प्यारे साथियों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का पीवियार स्टडी में आप सबको पता है बच्चों की सामको साथ बज़े से आप हाई स्कूल की मैथ पढ़ते हैं आज आप पढ़ेंगे आपका चैटर नंबर 12 चल रहा है एकसरथ 12.3 क्योंकि 12. 12.2 तक कल हो चुका था खतम हो चुका था है ना इस चैटर का क्या नाम है हिंदी में बताऊंगा इंगलीस में भी बताऊंगा दोनों में बृत्तों से संबंधित छेत्रफल एरिया रिलेटेट टू सर्कल ठीक है यह चैप्टर है कुश्चन आपके सामने है उम्मीदों के तरकस में कोशिसों का तीर जिंदा रखना है ना वो उल्टा हो गया हौंसलों के तरकस में कोशिसों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में लेकिन एक पर फिर फे जितने की उम्मीद को जिंदा रखना यह लाईने भले पुरानी है लेकिन एक नया जुनून लाती हैं तो उम्मीद बना के चलिए साथियों जिन्दगी में सब कुछ मिलेगा पहला कोश्चन है स्क्रीन पर आप देखिए तरहा है आकरती में आकरती मतलब वह आकरती नहीं यह वाली आकरती में यानि फिगर में छायंकित भाग का छेतफल ग्याद तो ओ इसका सेंटर है आपको फाइंड करनी है एरिया आफ दिस पार्ट ओके देखो बच्चा अगर इसमें हम बात करें हैं एरिया निकलने के लिए तो आगे हम बताएंगे उसके पहले बहुत बच्चे कमेंट करके परिसान हैं उनका नाम बोल देते हैं जैसे कि कभीर देखते हैं उनका नाम लेते हैं उनको देखते हैं कमेंट भी देखते हैं जो रोज नहीं जूड़ता उसका ने देखते हैं देखो बच्चों यह नहीं दिया था यह आपको नहीं दिया था मैंने निकाला है कैसे देखिए अर्धबृत में कोई भी जो ब्यास होता हूं नब्य अंस बनाता है इसका पर्मिय भी आप पढ़ चुके हैं कच्छानों में पढ़ा होगा है ना पढ़ा है तो यह अगर इ सकते ना क्यों लगा सकते ना यानि आपका कर्ण हो जाएगा ना तो कर्ण हो जाएगा तो क्या हो जाएगा बाबू आपका क्यू आर का स्कॉयर एक्वल आपका पी क्यू का स्कॉयर और प्लस पी आर का स्कॉयर यह बनेगा ना तो आप इसको निकाल लो क्यू आर पी क्यू 24 कम है उसमें 625 हो जाएगा कितना हो जाया करजा 625 यानि आपका यह क्यू आर का होली स्कॉयर कितना हो गया 625 आप हाई स्कूल में पहुंचे ओ अगर इधर से स्कॉयर हटाओ गया अधर वर्ग हो जाएगा स्वरी वर्गमूल हो जायेगा तो 625 का वर्गमूल 25 आएगा यानि आपका है सकते हो कि आपकी ये जो भूजा जो नहीं दी गई थी ये कितना है 25 कितना है 25 ठीक है देखो बिटा बाबु समझो अगर 25 आ गई तो जो चात्र इंट्रोडक्शन वाला पार्ट देखें उनको पता है या नहीं भी पता है छोड आप यह देखो कि यहां से अगर ब्यास खीचा जा रहाय तो इसका मतलब यह तो भाग समझ रहे हो अगर इसमें यह तिर्भूज ना होता सोचो तब यह पूरा पूरा अर्धवरित था ना यानि सेमी सरकल का हम एरिया फाइंड कर लेते हमारा अंसर आजाता लेकिन लोचा तो इसमें हो रहा क्योंकि इसमें तिर्भूज भी बन गया उसी आधे में तो क्या निकाल लो और उसमें सित्तिर्भूज वाला घटा दो जो बचेगा इतने का आ जाएगा है ना तो लिखिए एरिया आफ सेडेड रीजन हा या फिर चायंकित भाग का छेत्रफल चायंकित भाग का छेत्रफल इंगलिस में अचे लिखेंगे ना हार आई रए calories इंगलिंस भी थोड़ा थोड़ा सीखो क्या करोगे सेमी सर्कल का अरिया में से तिर्भूज वाला घटा दोगे लिखो area of semicircle minus हिंदी बाले लिख लें अर्थब्रित का छेतरफल minus तिर्भूज PQR semicircle minus तिर्भूज PQR मैं हिंदी में भी बोला हूँ ध्यान देना परिसान नहीं होना मैंने बोला छायांकित भाग का छेतरफल बराबर अर्थब्रित का छेतरफल माइनस तिर्भूज PQR ये हिंदी में बोला हूँ ठीक है तो बिटा अर्दबृत का जो छेत्रफल होता हो क्या होता है पहले तो बृत का छेत्रफल जान लो πाई यार स्कॉयर होता है तो अर्दबृत का अगर करोगे तो क्या होगा हाफ हो जाएगा इसी का बाई सिंपल सी बात है अगर तुम्हार दबृत का करोगे तो इसका अधा हो जाएगा न माइनस तिर्भूज PQR यानि यहां से तिर्भूज का छेत्रफल घटा होगे तो बाई सिंपल सी बात है दो दो को दीटो लगा दीजिए 1 आपान 2 इंटो फाईकमान रख दो क्या आएगा पटाफ़टाटरखो सब्सक्राइप कमान 22 बटासाद ना दीया भी है पोजिशन में देखो दिया है ना तो बाइस बटा साथ और आर कमान देखो अगर ब्यास 25 आया है तो 25 का आधा आपका रेडियस होगा न यानि आप 25 बटा दो कर सकते हो इसको आयर है इसलिए 25 बटा दो दो बार माइनस वन अपान टू इन्टू बी इसमें देखो बी यहनी चोड़ाई और एच एच अन्नम उचाई कितना है दिख रहा है नहीं कि दोड़ाई कितना है किटना सेबन दिख रहा है न आपको रख दो मेंस अधार पर कितना सेबन उचाई कितना चाओविस इंको देखिए हे ऍहल करना आसान है यह 12 से कट जाएगा ग्यारा आएगा आपने और कहीं कटे बटेगा नहीं देखलो चाए कट जाए तो दो से कड़ जाएगा बारा जाएगा इनको फाइनल में आप मल्टीपल कर लीजिए गुड़ा करना आपको बहुत अच्छे से आता है क्योंकि आप हाई स्कूल में पहुंच चुके हो है ना बाबू तो गुड़ा कर लो यह अंडश्ट पचात्तर आ जाएगा कितना है क्या गुड़ा कर लोगे ना 25 का गुड़ा 25 में करो तो आपका 625 हो गया 625 का गुड़ा 11 और 11 फचे पचपन और 11 यह दिख रही है 11 से कर लो न 11 55 हासिल 5 11 22 27 27 क्यों हो गया कि नहीं हाफिल दो 11 6 6 62 अनफट नहीं हुआ 88 55 यह तो बोल रहा हूं नीचे क्या हो गदो 24 28 माइनस वैसे इसका भी कर लो 12 84 84 इतना करने के बाद यह लिखना इतना करने की बाद यहां से इतना करने की बाद ये लिखो कि इसका क्राष मल्टिपल करों कोई तो 68inhas तर माइनस यहां दिख रहा है ना कि अड़ सट पचात्तर माइनस दिख रहा है ठीक है 84 का इसमें 28 में मल्टिपल करोगे तो आपका 23 बावन आएगा गुड़ा करना आपको आना चाहिए नीचे 28 इनको आपस में सब्ट्रेक कर लीजिए घटा लीजिए इनको आपस में इसको कोई डावट है तो बताओ इंडियन 2.0 कमेंट आ रहा विकास आपका भी आ रहा है अपका कमेंट आ रहा जो चात्र डेली हमारे साथ जुड़ते हैं हम उनका नाम जरूर बोलते हैं इसलिए आप हमारे साथ रोज साम को साथ बज़े जुड़े आनलाइन ठीक है रोज डेली को टेली गराम पर जरूर जोइन करने जिससे कि हम आपको रोज कलास की लिंक भेज सकें क्योंकि रोज वाट्सप पे लिंक नहीं जाती सिर्फ टेली गराम पर जाती है ठीक है पापा चलो आगे बढ़े अगला नेक्स कुईस्टन नमबर दूसरा इसको स्क्रीन साथ लेलो लिख लो लिकेंड नमबर दिखाओ जल्दी से सबसे नीचे देखो इसक्रीन पर कुईस्टन सिकेंड यह बहुत ज्यादा कर दिया इन्होंने सिकंड देखो सिकंड कोशन बहुत ध्यान से देखिए आपके सामने दिख रहा है आकृती भी दिख रहा है इसका फिगर भी दिख रहा है फिर वही करना है लेकिन थोड़ा साल लग इस पार्ट का आपकी एरिया निकालना है और क्या कह रहा है यदि केंद्र ओ वाले दोनों संकेंद्र य यहां देखो ए ओ सी यह कितना है फोटी डिगरी है द्यान देना ठीक है तो क्या कह रहा है पाई कमान भी दिया है चलो सिंपल है कर लेते हैं जो भी दिया है देखो इसमें अगर हमें एक चीज मिल जाए क्या अगर यह पूरा कोण हम निकाल लें और उसमें से घटा दें कौन सा जो छोटका वाला कोण तुमें दिख रहा है बी ओसी है ना पूरा पूरा कोण अगर हम निकाल लें ए ओडी और इसमें से बी ओसी घटा दें तो हमारा चायांकित भागा जाएगा लिखो एरिया आफ सेड़र रिजन या फिर चायांकित भा अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट देखा होगा तो मैंने आपको पढ़ाया था ना बृत्त खंडवन्ड के बारे में चाप के बारें पढ़ाया था यह बृत्त पर क्या है चाप लगुचाप और दीर्गचाप माइनर आर्क और सारी माइनर सेक्टर और सेग्मेंट और मेजर सेग्मेंट पढ़ाया था अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट देखा होगा तो यह क्या है एक परकार से माइनर सेग्मेंट है ना माइनर है ना छोटा है ना तो लिखो एरिया आफ एरिया आफ टेक्टर ए ओडी के ऊडी माइनस तिर्भूज भी ओशी ठीक है ओक यह पिर ऐसे भी कह सकते हो आप सेटर बीओं सी यह यहीं बोल सकते हो क्योंकि वहां पर तिर्भूज नहीं बन रहा है एरिया आफ एक्टर बी ओसी हिंदी मीडियम ओले ध्यान ने परसान नहीं होंगे मैं हिंदी में भी बताऊंगा लिखो चायंकित भाग का चेतरफल बराबर चायंकित भाग का चेतरफल बराबर लिख रहा हुँ ना चाप ए ओडी माइनस चाप बी ओ सी ठीक है अब ऐसे अगर आप ऐसे लिख दोगे इंगलिस में भी तो कोई गलत नहीं काटने वाला ठीक है आप सिर्फ समझ लो मतलब बस कैसे करना है कमेंट करके बताना नहीं समझ मैं आगा बिल्कूल टेंसन मतले ना म ठीक है हिंदी वाले देखो परिसान नरोगा चलो बहुत सिकाता आतीम जचेतरफल बरावर बड़े वाले त्रिजेखंड का सेदरफल माइनस चोटे वाले त्रिजेखंड का सफल यह पूरा-पूरा बड़ा वाल माइनस चोट आला घटा देंगे थीक है तो लीख लो 360 ठीक है और फिर क्या होता है इंटू पाई यार स्कॉयर पाई चुकि बड़े वाले का निकाल रहे हैं इसके लिए आर को कर देंगे माइनस यह भी हो जायागा वही इंटू पाई और यह छोटा वाला इसलिए आर को इसमाल कर देंगे ठीक है दोनों में अंतर जनाई पड़ कोन कितना दिया बाबु 40 दिया ना कोन 40 दिया आप 40 रख लो कितना 360 गुड़ा पाई कमान 22 बटा साथ यह दिया है इंटू आर कमान बढ़े वाले में देखो 14 दिया है यही इसमें भी करेंगे ठीक हमान 40 यानि कोन चालिस दिया दोनों में 360 गुड़े पाई कमान 22 बटा साथ तिरिज्ज्या देखो दोनों में क्या दी है शुटके वाले में 37 दी है यह बढ़के वाले पूरा-पूरा की चवदा थी और यह साथ थी ऐसा कहा गया है ठीक है क्लियर इन सब को हलकर लिजिए साथ से इसको काटोगे बाबु तो साथ दूना 14 इनको 0-0 काट दो 4-4-4-4-4-9-6-6 यानि फाइनल में नहीं आएगा वैसे इनको सेबन सेबन डिवाइड कर सकते हो जीरो से जीरो यह फोर और फोर नाइन्जा 36 अब देखो इसमें कोछ डिवाइड नहीं होने वाला है और अगर हम बात करें तो इसमें भी कोई उ दियान कर लो चलो इनको गुड़ा करोगे ऊपर 22 का दो में तो 44 हो जाएगा और 44 का जब गुड़ा करोगे बाबू 14 में तो 14 चौपा चौपन और 14 चौपन च्पन चाह एकसट 616 आएगा 616 आएगा और नीचे आपका 9 का 9 ही रहेगा क्योंकि और कुछ नहीं आने वाला है माइनस इसमें देखो साथ का गुड़ा करोगे जब 22 में तो साथ दूना चौदा साथ दूना चौदा एक पंद्रा एक सो चौवन आएगा 154 आएगा ठीक है नीचे 9 आएगा थोड़ा सटा के इसलिए लिख रहा हूं जिससे जल्दी आ जाए इनको घटा लोगे बच्चा से 3 से काटो से काटो तो तीनत्री का नो तीन एकम 3-353 चौग बारा यानि हम कह सकते है 154 आपां 3 यह क्या हो जाएगा सेंंटीमेटर का सक्वायर यहाई क्या है फाइनल आंसर के बाद यहां किया गया कितना आसान है ना सिंपल सी बात है जो आपको आकरती तिर्भुज दिखरा है अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ा होगा तो इसकी पूरा निचोड मैंने आपको पढ़ा दिया है ठीक है कि कैसे इसका क्या मतलब है बड़े वाला चीखंड ओर बड़े वाला चीखंड इसमें दोवां इंगलिस है भी आनल में तर पीछे वाला आगे वाला ये हो झाल आजहना जागे जागे रहते थे सोए रहते थे होती थी प्यार की बातें कभी तनहाई में कभी पुरवाई में होती थी रोज मुलकातें इसके आगे नहीं याद भी कोसिस करने चाहिए बताइए का जरूर कमेंट करके कैसे लगा एक्चुली अभी मार्केट गये थे आ रहे थे तो एक ट्रक में बजता हुआ जा रहा था तो मुझे इतना ही सुनाई पड़ा उतना ही याद हो गया और थोड़ा भानाव से भी जु पॉइंट टूवन में चायंकित भाग का च्छेत्रफल गयाद कीजिए यदि ABCD भूजा 14 सेंटीमेटर है बतलब जो यह स्कॉयर आपको दिख रहा है वह 14 सेंटीमेटर का क्या है एक स्कॉयर है और APD तथा BPC दो अर्धवरित हैं जिने बोलते हैं सेमी सरकल है यानि आपक वह क्या बोलते हूं से रिजन सैडेड रिजन है जायंकित जो एरिया उसका आपको एठीकनी है और यो से स्क्वाइर दिया है उसकी साइड चारों तरफ 14 सेंटीमेटर 14 सेंटीमेटर है उसमें टू सेमी सरकल दीएं दोनों साइड से ठीक है मैं आपको एक देशी फिकर दि हुग हमीए निखालना क्या है हमें इसका एरिया निकालना आपको विरान दिखद कंद्ग इतना एरिया हमें में वह चूर आप यहां पर प्युकल्ळ निकालने पुर तो यह लगाने का संवंजो यह कि यहां पर हम एक चीज कर सकते हैं वो क्या अगर पूरे वर्ग का छेत्रफल को घटा दिया जाए तो हमारा जो यह बोल रहे हो आजायगा काम बन जाएगा थे यह और दी लगे ना फिट के री और रंग चोखा हो तो चलो कर लेते हैं लिखो लिखो लीए में लिखेंगे वर्ग का छेत्रफल माइनस दो गुड़े अर्धब्रित का छेत्रफल यानि अर्धब्रित के छेत्रफल को दो से गुड़ा करेंगे क्यों क्योंकि हमारे पास दो अर्धब्रित है ठीक है इंग्लिस मीडियम आले लिखेंगे एरिया आप सेड़ेड रीजन इक्वल एरिया आफ स्कॉायर माइनस इंग्लिस में लिख देता हूं हिंदी में आप लोग सुने लिए लिख लीची आँ है कि मैंने हिंदी में लिख दिया क्योंकि हिंदी मीडियम वाले हमारे कुछ जादा नाराज हो जाते हैं और बाल ठीक है सुन्त लिए अदुनों ॥ो रक वोड़क जो अच्षितरफाल होथा क्या होता है ृवर्ग का नी इस साइड का स्कॉयर है न Dep हो विजके स्कॉयर एस त्यां शुत्र भी लिख दूंकि हम दन चलो इसी में आप सारे मान को पुट कर दीजिए आपका अंसर दोड़ के खट से आजाएगा कि इसकी जो साइड दी है राजा कितना दी है 14 दी है न आप 14 का स्कार कर दोगे माइनस टू इंटू पाई की बैलू 22 अपान सेबन इंटू आर आर मिन्स रेडियस आप ध्यान दो अगर यह पूरा पूरा 14 सेंटिमीटर है और यह सेमी सरकल है तो यह इतना कितना होगा सेबन होगा न तो इतना यह भी सेबन है होगा पूलो मैं सहीं बोल रहा हूं न यहां से आरका मान हम कितना रख देंगे भाईया सेबन रख देंगे बाबू कितना तो आपका यह आरका स्कुर्यार यह नहीं 7 इंटू 7 ठीक है लेकिन नेक चीज गड़बड़वा रहे हो नीचे एक दो भी लिखा था यह दो यहां इसको मत छोड़ना नहीं तो यह सब गड़ बड़ाए देगा है ठीक है चलो अब देखो एक चीज समझो इसको चाहे तो हम दो इसके नीचे लिखते हैं तो थोड़ा जाद आच्छा लागेगा साइड में वाकी यहां भी लिख सकते हो पूरे के नीचे है वह करना है यह आपका 196 आ आपका अंसर आजाएगा क्यों कोई मुसीबत नहीं ना पटा पड़ लिखिए दिखाए अगला अगर नहीं लिखा था आपने तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके लिख लीजिएगा ठीक है पीछे करके लिख लिजिए अगला कोश्चन दिखिए क्या कह रहा है दिख रहा है ना चलो इतना मौका बहुत था आपको लिखने के लिए अगले कुश्चन में कह रहा साथियों कि आकरिती 12.22 में छायंकित भाग का छेतरफल ग्याद कीजिए जहां 12 सेंटीमेटर भुजा वाले एक संभाहु तिर्भुज को केंद्र मानकर 6 सेंटीमेटर तुरिज्जा वाला एक ब्रित्तिय चाप खींचा गया है यानी चायंकित भाग का आप से एरिया पूछा है कर लोगे ना ऐसी तो मैं इंट्रोड़क्शन वाले पार्ट में भी बताया हूं मैं एक कुईशन आपको होमवर्क दे रहा हूं बस बिल्कुल टेंशन मतले ना कमेंट करके बताओ कर लोगे कि नहीं नहीं आएगा तो बता दे ना चलो मैं पाच्वा बताओंगा इसको जो यहर यहीन चीज है इंट्योर काटा गया और बीच में दो सेंटीमीटर ब्यास का एक वृत काट गया है जैसा कि इस फिगर में दिखाया गया है तो कह रहा है कि वर्ग के सेस भाग का छेतपल ग्याद कीजिए यानि जो इतना कुछ काटने पिटने के बाद बचा है उसका एरिया पुछ रहा है यह पहले कमटर बचिने के काट लिया किंग का कमेंट आ रहा है सूरज श्टड़ी अखले स्यादो प्रीतम विश्वास और आधरस पाल जी कभी कमेंट रहा है पलभी सिंग्राजपूत का कमेंट रहे हैं राजू भाई कभी कमेंट रहे हैं और मिथलेस मुरारीलाल और मुसलिम अंसारी बहुत से बच्चे जुड कि देखो बच्चा जो पूरा पूरा कोईश्चन है ना इसकुएर उसमें से कुछ भाग काट काट निकाल लिए गये हैं हम एक काम करेंगे पूरे पूरे इसकुएर के छेत्रफल से अगर हम इस काटे गए भाग के छेत्रफल को घटा लें तो हमें वह मिल जाएगा जो हमें निकालना है यानि हम लिखेंगे हिंदी में सुनिये लिखिये के क्या कह रहा था मिए ऐस्षडवाोग के सेजब्स आइप चेट्रफल गयात कीजिये लिए लिखो हिंवाले वर्ग के सेब्सट्र बारबर वर्ग के सेजब्सट्वा,का-क चेथिम्स वर्ग का छेत्रफल माइनस चार गुड़े चतुर्थांस यानि वो जो चार छोटे-चतुर्थांस काटे गए हैं क्वाडरेंट उनका क्या करोगे मल्टीपल कर दोगे फूर से ठीक है यह फिर आइसा कर सकते हो हो इन टू चतुर्थांस यानि उन चोटे-चोटे चतुर्थांस हो का एरिया ओके इंगलिस वाले कैसे लिखेंगे सुन लो समझ लो इंगलिस वालों के लिए तुम ने लिखी दिया है देख लीजिए एरिया अफ रिमेंनिंग पोर्शन इक्वल एरिया आफ स्कॉयर जैनि 4 दिया गया है तो हम क्या करेंगे 4 रख देंगे आप हैले तो शुत्रे रख लो साइड का स्कॉयर माइनस एरिया आफ 4 एरिया आप क्वाड्रेंट तो करेंगे लेकिन इस सर्कल का भी एरिया इसमें से घटाएंगे बावु ठीक है तो आप इसमें एक चीज और लिख लो भी पहले एरिया आप सर्कल इसी में से माइनस करो देखो यहां पर छूट रहा था इसी के आप बाद हमारे में जगा नहीं है तो हम नीचे लिख देते हैं यानि स्कॉयर के एरिया से आप चार क्वाड्रेंट का तो घटाओगे ही माइनस एरिया आप सर्कल जो छोटा वाला ब्रित्त है उसका भी छेत्रफल घटाओगे ठीक है तो आपका यह बनेगा फाइनल में एरिया आप स्कॉयर साइड का स्क और पाई आर का इसको इसको आप फॉर से मेल्टीपल करोगे क्योंकि चार करका निकालना है एरिया आप सरकल पाई एरिद का स्कॉयर ठीक है यही तो होता है ना चलो साइड इसमें फॉर सेंटिमीटर दिया था बेटा बाबू यह 4 का ईश्कौयर माइनस थीटा लेखो इस तरह से जो होता है आपको मालूम है इस पर 90 का कोर्ण बनता है क्यों गए 90 कोर्ण बनता है यहां पर हर एक कोर्ण ने पर क्या होगा 90 का एंगल बनेगा इंगल नहीं रेडियस तो 1 1 सेंटीमेटर है कोईश्चन में भी कहा गया था एक एक सेंटीमेटर त्रिज्जा का बिर्ट काटा गया है न तो 1 है इन्टु 1 यह हो गया इनको 4 से मल्टिपल कर लो बाबू माइनस पाई यह 22 बटा साथ ठीक है और इस ब्रित का जो ब्यास था दो सेंटीमेटर था तो यह रेडियस इसका भी वन सेंटीमेटर होगा यह इसका भी क्या हो जाएगा 1 इंटु 1 प्लियर हल कर लीजिए 0 से 0 कट जाएगा 9 से इसको काटोगे 9.36 चार आएगा इस 4 से आप चार को काट सकते हो गुड़ा में है ठीक है यह आपका 16 हो जाएगा माइनस ध्यान देना यह 22 बटा साथ बचा बावू इसमें क्या है वन से कोई मतलब नहीं है तो यह 22 अपान 7 बचेगा यह माइनस माइनस और हर हर बराबर यह दोनों जूड जाएंगे ठीक है यह दोनों माइनस 44 अपान 7 बोलो इसमें कोई दिक्कत नहीं न ठीक है यहां के बाद में मैं ले जाके इसे वहां हल कर ले रहा हूं ऐसे इसको बराबर कर लो आप लो ठीक है इसके नीचे वन लिख लीजिए इसको आप घटा लेंगे LCM लेंगे तो 7 आएगा 167 112 माइनस 44 इक्वल किसी को कोई डाउट है तो बताइए मैं सामने से हट जाता हूं इसक्रिंसाट ले लीजिए या फिर नोट कर लीजिए कुछ भी कहना है तो बताइए कोश्चन देखिए कह रहा है एक बृत्ताकार मेज पोस्स जिसकी 32 सेंटीमेटर है कि बीच में एक संभाहु तिरभूज मैं इसे इंगलेस में भी बोल दूगा जा करता है जो कि आपको दिख रहा है कि सर कलना बच यह संगेमें जो तीरभूज को एगर हटा दिया जाए इधर देखो यह जो ट्राइंगल करके हमें यह एरिया और पायंड कर ना तीर्बूज के चारों तरफ बच रही है ठीक है समझ रहे हो ये तीर तीनों तरफ जो बच रही है दोनों वो और ये अацион करनी है बाबु है देखो सिंपल है यह ब्रित्थ है न के इस ब्रित्थ से अगर हमिस तीर्भूज का च्छेत्र हम घाटा दें टो थाटी टू सेंटीमेटर अडिजाइन इज फॉर्म्ड लीविंग एन एक्वेल्टरल ट्रेंगल एबीसी इन दा मिडल एच सोन इन फिगर फाइंड दा एरिया आफ डिजाइन फिर से सुन लीजिए इन आज सर्कुलर टेबल कवर आफ रेडिया थाटी टू सेंटीमेटर या यानि एक संभाहु तिर्बूज एक्वेटरल ट्रेंगल को छोड़ करके डिजाइन बनाई गई है जिसका तिर्बूज का नाम है एबीसी ठीक है और ट्रेंगल एबीसी इन दा मिडल एच सोन इन फिगर जैसे की दिखाया गया है इसका डिजाइन का एरिया फाइंड करते ह बहुत है सिंपल सा है हम क्या करेंगे इसमें हम जो तिर्बूज दिया गया बीच में इसका एरिया घटा देंगे किसमें से ब्रित वाले एरिया से ठीक है तो आप लिखिए एरिया आप सेड़ेड रीजन या फिर हिंदी में लिख लिए चायंकित भाग का शेतरफल बराब एरिया आप सेड़ेड रीजन इक्वल एरिया आप सर्कल माइनस एरिया आप क्वाड्रेट्र ट्रेंगल ठीक है इतने हो गया अब एरिया आप सर्कल क्या होता बाभू एरिया आप सर्कल यह होता पाई आर का स्कॉयर यानि ब्रित का छेतरफल क्या होता है पाई आरी स्कॉ 4 औरए बवीर स्कॉइशर होता है कि नहीं यह होता हैता है यह होता है ऑंलीसाइड का इसकॉइर ठीक हैत तोसाइड कैसक भट हुआ सब्सक्रणों फटाने माला कि अबश्ट को है तो यह थो तो हो इसक ही आपल या क्क है पायर जाने जाने आपसे और दिया क्या था देखो किसका दिया था सरकल का रेडियस दिया है इसमें आर लिखा यह घडबड़े थोड़ा सा यहां पे आर नहीं आप साइड लिखोगे ठीक है तिरबुझ का जो भूजाएं है कोई संभाहों तिरबुझा है तो उसकी साइड का किसी का एक मान पता होना चाहिए साइड का में तो साइड दी नहीं यह मुषिबत है साइड हम फाइंड करेंगे पहले इसमें से ठीक है इधर साइड में निकाल लेंगे साइड फिला के हमान रखेंगे आइए यह बहुत बड़ा काम है इसको समाझ लेते हैं ताथियों संबाहुतिर्भूज है तो इसके परते कौन साथ हंस के होंगे क्योंकि जो एक्वालेटरल ट्रेंगल होता उसके एंगल 6060 के होते चारों तरफ अगर 660 के होंगे ना अगर इसमें हम एक मेडियर ड्रा कर दे किसीज आपको पता होगा बहुत Woah sampai तो यह एक ही बिंदू पर तीनों जाके इंट्रसेक्ट करती हैं दुसरी बत यह जो एंगऑल होता इनको हाफ हाफ करते के आधा आधा भाग में बारती बराबर बराबर यह आप जानते हो ना तिरभुच पढ़े हो जानते हो तो अगर यह एंगल बाबू पूरा-पूरा ही बोलो हो जाएगा ना तो अगर हम इसको एक यहां पर हरा हो मैं कहां यहां पर मैं लहां तो बिटा जो यह बीडी है अगर हमें यह मिल जाए तो हम पूरा-पूरा बीसी निकाल सकते हैं क्योंकि जो बीडी होगी उसी की डेबल बीसी होगी होगी तो हम निकाल सकते हैं कैसे देखो हमें यहां पर एक एंगल दिया इसे मैं फिर से लिखतेता हूं यह 30 दिया है दिया तो यह पर ध्यान तो हमें थीटा भी दिया है और हमें यहां पर बेस निकालना है हाइपोटेनियस दिया है तो हम यह तिरकोर मिती अनुपात का परियोग करके हम इसको फाइंड कर लेंगे आराम से साइड में और लाके मान रख देंगे काम हो जाएगा और देखो थीटा कमान कितना दिया बटा थीटा कमान 30 दिया है तो यह हो जाएगा आपका कास 30 इक्वल बेस हमें पता नहीं है बीडी तो चलो हम बीडी लिख देते हैं हाइपोटेनियस हमें 32 दिया है कॉस्ट हीटा कमार रूट 3 बटा 2 होता है इक्वल आपका बीडी ठीक है अपान 32 इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है नहीं नो प्रॉब्लम चलो इनको निकाल लीजिए पान यह 2 हो जाएगा क्यों कि इदर साइड दो का गुड़ा पहले इससे करोगे तो बीडी में हो जाएगा कच्छा 10 में पहुंचे वार इतना तो पता ही होगा निकाल लोग उतर जाएगा भाग हो जाएगा यह आपका कड जाएगा तो कभी भी गिंती को पीछे नहीं लि जाएगा ना यह अब तुम कह सकते होगे हैं अगर हम इसे पूरा पूरा लिखेए तो इस Dobar हो जाएगा ना डबल हो जाएगा ना यानि हमें तिर्भूज का क्या मिल गया साइड मिल गया साइड मिल गया तो पूरा मान निकाल सकते हो आचलो यहां पर मान रख दो इधर साइड में कैपि कमाड ट्वनिटीत्यटवां डांसेबन इन्टु आर आर मतल respecting हरीदिए 25 टी दिया था तो यह 32 root 3 into 32 root 3 दो बार है याद रहे बगल में जगा नहीं इसलिए मैंने नीचे इसको गुड़ा करके लिख लिया फिर से ठीक है अब इनको क्या करोगे सरल करोगे देखो बाबु इनको सरल करोगे इधर जगा शूट रही न ठीक है यह किसी से भी कहीं कुछ कटेगा नहीं सबको गुड़ा करोगे यह 32 का 32 में 1024 आएगा 1024 का 22 में गुड़ा करोगे जब तो 2528 आएगा गुड़ा करके देख लो 2528 बटे साथ भाई यह गुड़ा करना है कर लो न 22 गुड़ा 32 गुड़ा 32 का ऐसे भी कर लो multiple तो तो तुमको करना आता ही है माइनस यहां कट जाएगा दो से यह 16 आएगा और समझना तो लाएगा न यह रूट तीन का जब कहीं रूट तीन में गुड़ा होता है कोई भी नंबर अगर दो बार रूट रूट में multiple होती बाबू तो यह आपका रूट तीन इंटू रूट तीन बराबर तीन यह आपके लिखोगे 768 और अंडरूट तीन इसके निचे चाहे तो एक शिपा सकते हो यह फिर कोई मतलब नहीं यह लगभग इतना ही आएगा आप ऐसे इसको आंसर भी लिख सकते हो ठीक है समझ में आना इसके निचे लिखो या ना लिखो कोई मतलब नहीं है आप इसको से आंसर लिख सकते हो सेंटेमेटर का स्कॉयर यह कुश्चन थोड़ा सा कल्कुलेशन ज्यादा मांगते हैं समझ रहा हो ना थोड़ा लंबा हो सकते हैं कहरा कृति 12.26 एक दोड़ने का पत है यानि रेसिंग ट्रेक है ठीक है जिसके बाएं और दाएं सिरे अर्ध बिरताक है अब ध्यान से देखिए पढ़िए कुश्चन आगे क्या कहता है करा दोनों आंतरिक समानांतर रेखा खंडों के बीच की जो दूरी है वह साथ मीटर है इन में से प्रतेक रेखा खंड 106 मीटर लंबा है यह दिये पथ 10 मीटर चौणा है तो ज्यात करना है नीचे दिया अभी में पहले आपको फिगर बना के इसके बारे में समझाता हूं तब आपको समझ में आएगा ऐसे कुछ कम समझ में आ रहा होगा देखो यह चित्र में ने बनाया पीछे दिख रहा ना आपको देखे जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं वो किरपा पढ़ाई पे ध्यान दे तो यह कितना है बाबू यह 60 मीटर आपको समझ के चलना है और इसमें कह रहा है कि परतेख रहेख खंड की जो लंबाई है वो 406 मीटर है यानी यह चीज कितना है 106 m है यह यहाँ तक जो इसकी लेंथ है ठीक है इधर साइड भी किया है एक 106 m ही है बाहर की साइड में ठीक है तो यहाँ से इधर के साइड भी 106 मीटर ही है इसमें कोई दिकत किसी को नहीं न सब अच्छा है आलिज बेल चलो आप समझो किनारों के अनुदिस एक पूरा चक्कर लगाने में चली गई दूरी ग्याद कीजिए यानि जो पथ है और पथ कौन सा है यही पथ है यह क्या है रास्ता है समझ लो जहां हमारा यह पेंज जा रहा है डाट डाट यह क्या है पथ है कुश्चन में क्या क्या रामयदान है ना यह है दोड़ने का रेसिंग ट्रेक है लोग इसी पर दोड़ते हैं जहां मैंने डाट किया है पथ के आंत्रिक किनारों के अनुदिस एक पूरा चक्कर लगाने में चली गए दूरी यानि इसको पूरा टोटल कोई अगर घूमेगा तो कितनी दूरी जाएगा पहले यह ग्यात करना है दूसरा इस पूरे पथ का रेडिया निकालनी है चेत्रफल निकालना है आईए दिखाते हैं कैसे हो सकता है चलिए बहुत ही आसान है समझने की कोशिस आप लोगों को करना है मैं कोश्चन से हटा दिया हूं अब इधर ख लिखो पथ की आंत्रिक लंबाई कितना है भाई 106 इधर है 106 इधर है तो पहले तो आप इनको जोड़ लोगे 106 गुड़ा सरी गुड़ा नहीं दोनों जोड़ लो दो बार तो 106 और आगे यह तो इधर इधर की लंबाई हो गई लेकिन पूरे पथ का निकालना है तो अर्दवरित बना है एक अर्दवरित इधर बना है देखो अगर यहीं से देखें तो यह अर्दवरित बनता है से समझो ऐसे थोड़ा सकम सही बना वालग बात है रुको में थोड़ा सुधार देता हूं इसको फाइल गया जो यह ऐसे है देखो कुछ पतला हुआ सही वा ना कुछ ढंक हुआ यह क्या है बाबु यह एक अर्दवरित बना है यहां समझो ऐसे सेमी सरकल है ना वैसे इधर किनारे पर भी एक सेमी सरकल बनता है यह यह तक ठीक है इसको इधर मिला भी सकते हो ऐसे अभी बताएंगे यह क्या है यह एक सेमी सरकल है इधर का अगर देखो तो एक सेमी सरकल इधर है टोटल भाई पत्थ की बात हो रहे है इस रास्ते की ना यह सेमी सरकल की रूप में इधर भी है तो 2 सेमी सरकल की परिधी उसमें जोड है कि टो इंटू आर्धवरित को क्या निकालोगे परीदी ना परिधी ठीक है यानि स्रकंफरेंस आप 2 ‌ंश करकल को गर लिजिये यह कर दो सो बारा हो गया 202 बॉस हो गया कर दोगे तो पाइआर अफ कर दोगे तो ऑफ क्या करोगे चलो देखो अर्दबृत की जागा फुपल फ़ल्टकर लुए तो लूंगो webinar से एक मिनट और समझना है ठीक है सही जा रहा है कोई दिक्कत नहीं तो पाई कमान आप रख सकते हो 22 बटे साथ आर कमान लेकिन रेडियस क्या रखोगे रेडियस क्या दिया है समझो देखो पहली बात तो साथ दिया है आपका आंतरी कॉल न यह चीज आपका साथ दिया है तो यह अगर बृत था एक इसको मालो एक वरित्ता कार है तो जो हमें अध्रित हम रख रहे हैं यह बाहर से पूरा नहीं लेना ट्रेक तो हमारा यहीं से चोटे वाले इसका भी निकाल स पाई का पाई कमांद 22 बटा साथ रखोगे दसंबलों में रखोगे ज्यादा सही रहाएगा 3.14 रख दो इंटु आर कमांद 30 कुछ भी आप रख सकते हो अपने अकॉर्डिंग लेकिन हल करना पड़ेगा तो 212 इसका गुड़ा करोगे 60 हो जाएगा है साट कैसे हो जाएग 400 के लगबग आएगा तो यह हो जाएगा 400.4 हम निकाल क्या रहे थे लंबाई न तो मीटर में आएगा यह क्या हो गई अभी अभी क्या हो गई बाबु हमारा यह फास्ट पार्ट जो कोश्चन का था वो डन हो गया यह पत्थ की पूरी लंबाई आ गई यह जो यहां से चल में दो पार्ट था जल्दी करिए देखो बच्चों कमेंट के पीछे ना पड़ो मैं सबका कमेंट देख रहा हूं ठीक है ठीकन पार्ट देखो नीचे लिखा है ना पत्थ का शेतरफल ग्याद कीजिए यानि आपको क्या करना है इसी पत्थ का अब हमें एरिया फाइंड क इंका पूरा कापको छेतरफल निकालना है तो पहले आपको समझना है कि यह है क्या अगर इस लाइन को हम यहां पे सिधा-फिधा बढ़ा लें आप देख रहूंड इसको भी बढ़ा ले इसको भी बढ़ाले अब आपको समझ के चलना है कि इनके आम नामकरण अभी तक नह आप समझो आगे मैं आपको और भी कुछ चीजें लिखाना चाहता हूं समझना यह मैं मिटा दे रहा हूं 106 मीटर लंबा था इधर जितना था उधर है उतना उधर भी है तो कोई मतलब नहीं है तो इनके आप नाम लिख लो जैसे यह और मैंने दाया थाइगा इधर है फो गया इधर मादले यह ऑगया इधर हो गया है अब अगर है चीज देखो A नइए DF और EBC a b e-f एक आयत बन रहा है borno बन्राइब एए i-ए एक रीखेंगल बन रहा है यह बनने एक रीगेंगल इतना ही संब्सक्क्थ हमें क्या करना बन नहीं तोटल का क्या है है यह तैंगल बन्रहा है एक रेक्टेंगल इधर बन रहा है और यह आपका एक अर्धभरित बन रहा इधर है एक अर्धभरित इधर बन रहा है तो हम क्या करें दो rectangle और दो अर्धभरित का अगर छेत्रफल हम जोड़ देते हैं तो तो तोटल आकृती का टोटल जो रेसिंग ट्रेक है उसका छेत्रफल आ जाएगा ठीक है लिखिए पत्थ का छेत्रफल बराबर यह फिर एरिया आप रेसिंग ट्रेक एक्क्वल महिंदी में ही लिख रहा हूं पत्थ का छेत्रफल एक्क्वल क्या हो जाएगा लिखो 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 फटा फट लिखो आयत A V E F का आगे दिख रहा है ना ठीक है दोनों का एक केम लिख लो ना आ ताथा तर्था और सीडी जी यज ताथा सीडी डी एज का थेतरफल प्लस अथ दो अर्ध वरित हैं यहां पर ध्यान देना आपको ठीक है प्लस 2 इंटू, बड़े अर्धबृत का छेतरफल, बड़े अर्धबृत का छेतरफल, और फिर माइनस छोटे अर्धबृत का छेतरफल, आप कहोगे ये कौन जमेला है, देखो समझो, समझो, देखो बाबू, यहाँ पे एक चीज आपको बहुत बिशे सीमानदारी समझना ह मैं मिटा रहा हूं समझना है नतर दीन मैंने मैंसी को मतलब नहीं फाइंड करनेयर आपका डाड डाड बने जाला इसका find वो जैनी समझो कि हमें इन दोनों अर्दवृत्टों के बीच्छास की जगा्या उसका एरिया find Thirty. ऊनुषरोई का यहां मैं अब चेलरा रहा हूं समझ रहे हो हमें इसका rat खतना न इसका करना निश का तो क्या करेंगे इस बड़े वाले अर्दवित के छेत्रफल का चटरफल ठीक है चलो अब इनका अलग अलग निकाल लेंगे निकाल के जोड़ घटा लेंगे जो भी जैसे कह रहा है ठीक है तो चलो अलग-अलग कर लेते हैं बाद में इसमें महां रख देंगे लिखिए आयत A B E F का सेत्रफल इक्वल एल इंटू बी यह लंबाई गुड़ा चड़ाई होती है लंबाई इसकी 106 है चड़ाई आपको पता है यह 10 दिया गया था यह 10 दिया था याद है कि नहीं यह 10 दिया था बाबू यह 10 देख लो किताब में भी लिखा है कोईशन में ठीक है तो यह 10 106 गुड़ा 10 बराबर 1060 मीटर ठीक है इफी तरह से आयत दूसरे वाले cdgh cdgh का छेत्रफल इसमें भी लंबाई 106 चड़ाई 10 यह भी 1060 मीटर यह आ गया दोनों अब बड़े अर्धवरित का छेत्रफल और छोटे अर्धवरित का छेत्रफल इसी में थोड़ा आपको और समझना है देखिये कच्छा 10 में पहुंचे याद रखना समझ के चलोगे कोईश्चन इकजाम में कर जाओगे बहुत अच्छा नंबर मिलेगा बड़े कोईश्चन में आएगा नहीं समझोगे सिर्फ कमेंट के पीछे जो पढ़े हैं पढ़े रहने दो मैं एक नाम नहीं पढ़ाई कर लो कोई डाउठ नीचे नंबर चल रहें उन पर संपर करो बताया जाएगा यहां पर सिर्फ पढ़ाने दो सीरियस हो जाओ अब बड़े हो गए बाप चलो तो क्या करना है यह इतना समझ में आपको अब बड़े अर्थब्रित का चेत्रफल बड़ा अर्थब्रित यह वाला अब इसका रेडियस कितना होगा तिरिज्या कितनी होगी लिखो बड़े अर्थब्रित का चेतरफल चेतरफल निकालना था नहीं हमें लगता पडिदीनिक लुए चोर्ण निकालना था ठीक है डेखो जो बिद्द 2 के टरफल होता क्या होता है लिकिन यह अ steps兩 지금까지 है तो क्या होगा पाई आर स्कॉयर होगा आपांट टू होगा यहां पर देखो आर हम कैप्टल में यूज करेंगे क्योंकि हमें बड़े और छोटे दोनों अर्धवित का निकालना है ठीक है तो यह पाई आरे स्कॉयर बड़े में ठीक है समझ रहे हो मान रख लो सबका जो जो है फटा-फटला ला क चीज है जिनको नहीं समझ मैं आएक फिर बता दूंगा मैं वीडियो एक बार फिर से बाइक करके देख लेना ठीक है समझने वाला है आयत के दोनों किनारों के अर्धवित्तों का शेद्रफल यानि अब हम यह निकाल रहे हैं टू इन्टू बड़े अर्धवित्त का माइन करेंगे कूकि एक बड़ा ब्रित्त है और एक छोटा बोल रहा है न तो यह हम क्योंकि यह क्या है अर्धवित्त है इसी में आइसके लिए पाई करेंगे आपान की कोशिज करो कोई दिक्कत नहीं है यह हमने क्या कि अ जो बड़ा वाला अर्धवरित हमने यह बड़ा वाला माना था बाहर फे इसका क्या माना आर अब समझो यह तो आपका 60 था पूरा-पूरा यह 10 था इधर भी यह 10 था ठीक है बिटा समझो यह 60 था यह 10 था तो 60 10 70 अफी टोटल इसका ब्यास के आएगा अगर 80 का आधा करोगे तो 40 हाएगा यह नि आपका जो कैपिटल आर कमान है वो कितना है 40 यह समझ की चलना है ठीक है अभी बताओंगा रखना पड़ेगा देखो इसमें पाई अपांट टू कॉमन निकाल सकते हो पाई अपांट टू कामन निकाल लोगे आर काई स्क्वाइर माइनस आर काई यह 2 से 2 कड जाएगा पाई कमान आप कुछ भी रख सकते हो चाहे계 Simon में रख दो चाहे by Anda 7 उन्टू अब कैप्टल आर कमान ने यहां भी मैंने बताया न यह साथ है यह 10 है यह 10 है तो पूरा-पूरा ब्यास निकालोगे तो 80 आएगा यह अर्धवरित है ध्यान रहे यह पूरा-पूरा यानि यह कितना हो जाएगा तीस का इसक्वायर समझ में आ रहा है ना बहुत आसान है अब कोई दिक्कत है नहीं कर लो देखो इसको यहां बड़ा ब्रेकट लगालो अच्छा रहेगा यह चार चौका सोला देखो 40 का इसक्वायर जब करेंगे बाबू तो यह सोला सो आएगा ठीक है तीस का इसक्वार करोगे 900 आएगा इसमें से घटाओगे यह 700 आएगा कितना आएगा 700 आएगा यानि अब हम यहां पर यह कह सकते हैं कि 22 बटा साथ गुड़ा 700 इसको काट दोगे 100 आएगा फाइनल में आप कह सकते हो कि यह 22 आया क्या निकाल रहे थे हम लोग इसका चेतरफल निकाल रहे थे किसका दोनों अधवरित्तों का चेतरफल 22 सो आया है पहले बाले आयत का 160 दूसरे का 160 इन सब को जोड़ दीजिए फाइनल आंसर आजाएगा जल्दी इसको लिख लीजिए मैं मिटा रहा हूं ठीक है इन सब को ऊपर वाले में फार्मूले इसमें प्रक दीजिए आंसर आजाएगा को मिला के जोड़ना ही है तो चलो लिखो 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 आता हां पत्थ का छेतरफल बराबर वही तो निकालना था एरिया आफ रेसिंग ट्रेक फाइनल आराव तोड़ तोड़ के कई पार्ट में अलग-अलग किया गया है थिक है पत्थ का छेतरफल बराबर बबर कि यह उद्यालीससोबीस से तो आएगा जोड़ों कि यह दोनों जोड़ोंगे 122721222022022022400व गया एक यह दो सो तीन सो गया 4320 मेटर स्कॉयर चुकि क्या है छेत्रफल है इफले मेटर स्कॉयर किसी को कोई डाउट है आप कमेंट करके बताइए नहीं संकोज भीना किसी टेंशन की कि देखिए कुष्टन पढ़ लीजिए कह रहा है कि संभाहू तिर्भुज दिया गया है संभाहू का मतलब जानते हो इक्कॉलेटरल बोलते हैं इंग्लिस में इसमें क्या करने को बोल रहा है कि इसका छेत्रफल दिया है बाबू एरिया दिया गया आपको 17320.5 सेंटीमिटर का स्कॉयर को केंद्र मान करके दिर्भुज की भुजा के आधे के बराबर कि त्रिज्या लेकर के बृत खींचा गया है जो फिगर आपको इसक्रिन पर दिख रहा है दिख रहा है न कि छायंकित भाग का छेत्रफल गयात कीजिए चलिए निकालते हैं आदिख बढ़ g протूर मेल के बिखंगे बिंगे और पहली से नावट से उसके बाद यह में आपको समझाएंगं तो छेंड़ दना लेता हूं इदर साधे में देखिए यहां पर एक चीज़ समझना है अगर आप इसे गोला परकार पट्री से नाप करके बनाओगे तो बहतरीन बनेगा एक ट्राइंगल बनाना है यहां से रख करके आधाया त्रिज्जा लेना है ऐसे घुमा देना ठीक है यह थोड़ा फजादा हो गया इफिलेबलर कर दो रहां हूं आपको को इसी इतने जगाह का क्या करना है एमिकले लिए कर नलो समझमी लेकर तो छूंकी समझने में लिखो दिया है कीवन दिया लेकी संबाग तिर्भॊज A, B, C का शित्रफल बराबर 17,320.5 cm 17,320.5 cm का स्क्वायर देखो ये एरिया आपको आल्रेटी दिया है सरकल जो दिया है इसका त्रिज्य वगरा कुछ मालूम नहीं है सिर्भुज की भुजा भी नहीं मालूम है तो यहाँ पर हम मान लेंगे लेट्स, लेट्स, रेडियस आप दा सरकल इकोल आर सेंटिमीटर हिंदी में लिखेंगे माना, बृत्त की प्रिज्य बराबर आर सेंटिमीटर ठीक है, लिख लिए, आगे लिखो माना, सिर्भुज की भुजा बराबर ए सेंटिमीटर यानि हमने क्या किया, इसको आर मान लिया और इस पूरी-पूरी भुजा को ए मान लिया और अगर एक ए है तो तीनो ए है क्योंकि यह संभाहु तिर्भुजा इसे बाहर से कहीं से लिख दें कहीं से भी लिख लो कैसे भी आप समझ सको बस ठीक है तो तीनो भुजाएं क्या है एसेंटिमीटर हैं सिंभाहु तिर्भुज तीनो भुजा बराबर होंगी लिखो चुक्ष कि चयुक्य संभाहु तिर्भुज का छेत्रफल बराबर ये सूत्रो होता बाबु आपका फार्मूला होता है यह आपको पता है न क्योंकि हमें इसका छेदरफल दिया है कितना दिया है लिख लो 17 जितना दिया है फटा फट उतारो यहां पर 17 20.5 यह आपका दिया है 17320 दिया यहां पर थोड़ा समझ के लिखना यह कभी गलत ना होने पाए यह हमें दिया है वहां पर देखो और यह रूट 3 अपान यह फौर इंटू ए अदेखो रेडियस हमें पता नहीं भाबू अब ठीक है कि मालूम है कहीं से रेडियस नहीं मालूम है न तो रेडियस हम क्या करेंगे इसको ऐसे लिख देंगे यहां से एकमान निकाल लेंगे अब एक चीछ समझना है यह 17320.5 ऐसे लिखना है अंडरूट तीन कमान आपको दिया है 1.73 1.73 205 यह आपको रूट तीन कमान दिया है अगर आप किताब में देखो और कमें दिया था यहां पर यहां पर एक अंग पर दसम्नो लगा है यहां पर 5 नीचे ह्ल करें तो आप उपर से हटा दो को इसलों करेंगे अगर हम उपर से दसलों एक के बाद पांच जीरो नीचे आ जाएगा यह आपको याद रखना है साथ में एक आई स्क्वाइर इसको गुड़ा में ऐसे करके लिख दीजिए यह हमेशा अंस में ही होता है स्क्वाइर हर में नहीं है पिर्चा गुड़ा करोगे क्रास मल्टीपल यह वाला तो एक आई स्क्वाइर किसी एंटुड़ा उपर में इस ही के साथ है इस ही को साथ इसका पूरपूरा लेकर कि सब यह गुड़ा हो जाएगा मल्टीपल हो जाएगा एक il आई स्कौायर बेर्बराबर राएगा यह पूरा का पूरा गुड़ा उप 95, abbiamo on इन्टू 4 इन्टू 1 लाख पांच जीरो नीचे यह आपका चला जाएगा दूसरा वाला पोर्शन 17325 गुड़े 10 17325 गुड़े यह आपका 10 देखो भया यहां पर आपको एक चीज समझना है अगर उपर देखो तो आपको काफी कुछ इसमें इक्वल लग रहा है इसको पूरा काइंसिल कर सकते हो बराबर है ना एक चीज और कर सकते हो उका है एक जीरो से जीरो आप यहां काट सकते हो तो बेटा बाबु भीया देखो एक इसक्वाइर इक्वल यह हो जाएगा आपका फोर इंटू 10,000 तो अगर हम एक अमान निकालें तो यह आपका अंडर पूर इंटू 10,000 होगा ठीक है और चार का वर्गमूल तुम निकाल लेते हो दो होता है और दफ हजार का वर्गमूल में सो गुड़े सो कर दें तो सो का एक जोड़ा बन जाएगा एक सो बाहर निकल जाएगा यानि हम कह सकते हैं कि जो तिर्भूज की भूजा ए है वो 200 से मिल घाए तो आप क्या करोगे क्या करोगे आप पूरे पूरे तिर्भूज का चैतल पल निकाल लोगे सभी सब्सक्रीजा करोगे मृट करो फट से आगे बढ़ें बहुत जल्दी कर यह जो कमेंट कर रहें वह परिसान ना रहें बच्चे सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो तो यह जो मैंने आपको बताया वह मैंने लिख दिया ठीक है छायंकित भाग का छेत्रफल बराबर संबाहुत रुबूज का छेत्रफल दिया था 17320.5 यह आपको दिया है आपकी किताब में आंसर में कोश्चन में दिया ना इंटू सरी माइनस हां फिरी इंटू जो भी दिया है क्या दिया है फिरी इंटू देखो भाईया यहां पेक चीज समझना है त्रिजिखंड का छेत्रफल मैंने आपको बताया अगर आ साथ Means संट यहां चाप मायनर और मेजर चाप पढ़ाया था रक पढ़ाया था वहां पे ठीटा पान ठीजिख्टी इंटू क्या होता है पाया इसको हे destw constitu के göanche मडूर जगा है उधर जगा कम पढ़ जएगी तुम इधर ले आऊंगा सतरा तीन सो बीस पॉइंट पाँच माइनस तीन यह अगर संभाहु तिर भूजाए तीनों भूजाएं बराबर हैं तो इनके परते कौन साथ हंस होते हैं बोलो होते हैं कि नहीं इसमें कुछ कहने की बात नहीं है तो आप थीटा कमान क्या रखोगे बिटा बाबू साथ हंस रखोगे यह आपका तीन सो साथ गुड़े पाई पाई कमान आपको दसमलों में दिया था था ना 3.14 संथिंग न तो आप पाई कमान दसमलों वाला ही रख दो इन्टु आर देखो पूरा-पूरा भूजा 200 सेंटीमीटर आई है तिर भूज की अभी निकाला था ना 200 आई ह बन रहा है आधे भूजा में ही एक बन रहा है तो आर कमान कितने हो जाएगा 100 इसक्वायर है इसलिए 100 का स्कॉयर दो बार यह कट गया शेचख 36 यह कट जायागा दो त्याइश चे तीन एकम तीन अगर दोज है यह दो दो त्याइश चाटीक है तो तो एकम दो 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 157 है और बगल में चाटी जीरो है क्यों यह तो है ना बाबू अब देखो यह 17320.5 जो भी है माइनस यह आपका हो जाएगा 157 और आप लगाओगे चाटी सुनना है देखो दो अंक पर दसामलों लगा है बाबू कितना पर लगा है दो अंक पर दसामलों लगा है तो आप इसमें दो अंक पर दसामलों लगा दोगे तो कितना बन जाएगा देखो समझो सुनो इसमें थोड़ा समझना है यहां पर दो अंक पर दसामलों था यह दो जीरो दो जीरो हमने सब का गुड़ा कर लिया तो यहां पर दो अंक पर पीछे से दसामलों लग जाएगा ठीक है क आपको आ रहा है ना कोई बड़ी बात तो है नहीं अगर नहीं आ तो इसको लिख लो ऐसे 17320.5 पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा दो इधर फाइड में 00 है जो भी दो इधर 20 हो गया 75 और एक गटा लो है ठीक है यह 0 हो जायागा दो हो जायागा 13 मैंसे साथ गया छे मैंसे पांच गया एक और पॉइंट फाइब जीरो दोको वहीं आ रहा है ना तो बस अंसर हो गया इस तरह से आपका यह कोईशन नंबर कंपलीट हो गया अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप बताईए इसमें अभी छे कोईशन और हैं बच्चों आप क्लास को जादा फे जादा सेयर करिये भारी से भारी मात्रा में बच्चे देखें हम आपको एक दिन में एक प्रशनावली कंपलीट हल करके देंगे